तो आज है अट्ठाईस नवंबर और आज का मोस्ट Important करंट अफेयर लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 27 नवंबर के करंट अफेयर का दो मिनट में रिवीजन कर लीजिए और फ्रेंड्स वीडियो के लास्ट में प्रीवियस मंथ से भी टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन कराऊंगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, किस देश में मौजूद फ्लोटिंग स्कूल प्रोजेक्ट को हाल ही में आगा खां आर्किटेक्चर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये बांग्लादेश में स्थित है। हाल ही में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया गया? 26 नवंबर को मनाया गया। 26 नवंबर को संविधान दिवस भी मनाया जाता है। ओडिशा के किस राष्ट्रीय उद्यान को हाल ही में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है? गुरु घासीदास नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। इस तरह से ये ओडिशा का चौथा टाइगर रिजर्व बन गया है। हाल ही में इजराइल में संपन्न जल प्रौद्योगिकी व पर्यावरण नियंत्रण सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने। महिलाओं की सुरक्षा के उद्देश्य से कहां पर she shuttle विशेष बस सेवा शुरू की गई है? हैदराबाद में। हाल ही में किसने fit India school grading system launch किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फिट इंडिया मूवमेंट के तहत इस अभियान को लॉन्च किया गया है। सरकार ने किस राज्य में स्थित उग्रवादी संगठन National Democratic Front of Bodoland पर प्रतिबंध को पांच वर्षों के लिए बढ़ा दिया है? असम स्थित ये एक उग्रवादी संगठन है। स्वीडन के गोथेनबर्ग विश्वविद्यालय के अनुसंधानकर्ताओं ने डायरिया के लिए किस टीके का विकास किया है? इस टीके का नाम है एटवैक्स। हाल ही में launch Hemant Karkare a daughter's memoir पुस्तक के लेखक कौन है? जूही करकरे, जो कि हेमंत करकरे की पुत्री हैं। 24 नवंबर से किस देश के सेना प्रमुख फान वान ग्यांग भारत के पांच दिवसीय आधिकारिक दौरे पर हैं? ये वियतनाम के सेना प्रमुख हैं। 24 नवंबर को Indian Railway Institute of Financial Management का उद्घाटन कहां पर किया गया? हैदराबाद में। इसका उद्घाटन किए रेलवे बोर्ड के चेयरमैन विनोद कुमार यादव। एशिया के सबसे बड़े सफारी पार्कों में से एक इटावा सफारी पार्क का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? उत्तर प्रदेश में। साढ़े तीन सौ हेक्टेयर में फैला हुआ है ये इटावा सफारी पार्क। अब चलिए आज का करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में सुधीर धर का सतासी वर्ष की आयु में निधन हो गया, वे क्या थे? सुधीर धर बहुत ही प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट थे। ऑप्शन सी सही उत्तर है और ये उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते थे। ठीक है, समाचार पत्रों में कार्टून के जरिए व्यंग्य करते थे। इन्होंने द स्टेट्समैन से अपने करियर की शुरुआत की थी। उसके बाद से Hindustan Times, the Independent, the Pioneer, Delhi Time, New York Times, Washington Post, Saturday Review जैसे पत्रिकाओं में उन्होंने कार्टूनिस्ट के तौर पर काम किया था। ठीक है, तो सुधीर धर बहुत ही प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट थे। चलिए अगला क्वेश्चन है, मां गृधा कस्य स्वेधनम, यानी किसी के धन का लोभ मत करो, किसका आदर्श वाक्य है जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप लोग ध्यान में रखना। तो ये लोकपाल का मोट्टो है, यानी आदर्श वाक्य। ऑप्शन बी सही उत्तर है। मां गिरिधा कस्य स्विधनम, इसका आदर्श वाक्य है लोकपाल का। तो भारत के प्रथम लोकपाल हैं पिनाकी चंद्र घोष। उन्होंने हाल ही में लोकपाल का एक लोगो और आदर्श वाक्य लॉन्च किया है। तो ये रहा आपके सामने लोकपाल का नया लोगो। ठीक है, तो लोकपाल के अध्यक्ष हैं पिनाकी चंद्र घोष। इसमें चार न्यायिक सदस्य हैं और चार गैर न्यायिक सदस्य हैं, उन सबको भी ध्यान में रखिएगा। जो न्यायिक सदस्य हैं वह हैं दिलीप बाबा साहेब भोसले, प्रदीप कुमार मोहंती, अभिलाषा कुमारी तथा अजय कुमार त्रिपाठी। ये सभी लोकपाल में न्यायिक सदस्य हैं। वहीं चार गैर न्यायिक सदस्य भी हैं, दिनेश कुमार जैन, अर्चना राम सुंदरम, महेंद्र सिंह और डॉक्टर इंद्रजीत प्रसाद गौतम। इसरो ने हाल ही में भारतीय निगरानी सैटेलाइट कार्टोसैट थ्री को किस यान द्वारा लॉन्च किया है? P S L V C forty seven द्वारा कार्टोसैट थ्री को लॉन्च किया गया है। इस तरह से ये इसरो का सबसे ताकतवर कैमरे वाला उपग्रह है और इसे 509 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है। और ये इतना ताकतवर सैटेलाइट है कि 509 किलोमीटर की ऊंचाई से भी जमीन पर लगभग 10 इंच की ऊंचाई तक की क्लियर तस्वीर ले सकता है। ठीक है, तो इस सैटेलाइट के लॉन्च के साथ साथ अमेरिका के भी तेरह सैटेलाइट लॉन्च किए गए हैं P S L V C forty seven द्वारा। पी एस एल वी का फुल फॉर्म क्या होता है? Polar satellite launch vehicle. वहीं जी एस एल वी का फुल फॉर्म होता है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ठीक है, अब हम जान लेते हैं इसरो के बारे में। भारत का अंतरिक्ष एजेंसी है। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। गठन हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं डॉक्टर के सिवन। नेक्स्ट, वैश्विक समृद्धि सूचकांक 2019 में विश्व के 113 शहरों की सूची में कौन सा शहर पहले स्थान पर है? तो इसमें पहले स्थान पर है ज्यूरिख। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ज्यूरिख जो है यह स्विट्जरलैंड का एक शहर है। तो वैश्विक समृद्धि सूचकांक यानी ग्लोबल प्रॉस्पेरिटी इंडेक्स में ज्यूरिख पहले स्थान पर है। वहीं ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना दूसरे स्थान पर है। कोपेनहेगन जो कि डेनमार्क की कैपिटल है ये तीसरे स्थान पर है। लग्जमबर्ग यूरोप का एक बहुत ही छोटा कंट्री है, ये चौथे स्थान पर है। ठीक है, भारत की शहरों की बात करें तो 113 शहरों की सूची में भारत के भी तीन शहर हैं। बेंगलुरु तिरासीवें स्थान पर है, दिल्ली 101वें स्थान पर है और मुंबई 107वें स्थान पर है। ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखिएगा कि भारत की शहरों की बात करें तो इसमें सबसे टॉप पर है बेंगलुरु। चलिए अगला क्वेश्चन है, तिरसठवीं राष्ट्रीय शॉटगन निशानेबाजी चैंपियनशिप के डबल ट्रैप स्पर्धा में पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? संग्राम दहिया ने स्वर्ण पदक जीता है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ठीक है, तो पुरुषों के डबल ट्रैप स्पर्धा में हरियाणा के संग्राम दहिया ने स्वर्ण पदक जीता है। वहीं महिला वर्ग में स्वर्ण पदक विजेता बनी है वर्षा वर्मन, ये मध्य प्रदेश की हैं। तो राष्ट्रीय शॉटगन निशानेबाजी चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? नई दिल्ली में। निम्न में से किस भारतीय को यूनाइटेड किंगडम की रॉयल एरोनॉटिकल एकेडमी द्वारा मानद फेलोशिप प्रदान किया गया है? जी सतीश रेड्डी को। ऑप्शन बी सही उत्तर है। जी सतीश रेड्डी डीआरडीओ के चेयरमैन हैं। DRDO defence research and development organisation, उसके चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। वर्तमान में ये केंद्रीय रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार भी हैं। ठीक है, तो इन्हें यूके की रॉयल एरोनॉटिकल एकेडमी द्वारा मानद फेलोशिप प्रदान किया गया है। इसे एरोस्पेस के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के बराबर माना जाता है। रॉयल एरोनॉटिकल एकेडमी जो कि लंदन में स्थित है, उसे सिल्वर मेडल प्राप्त करने वाली ये प्रथम भारतीय वैज्ञानिक भी हैं। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, 26 से 27 नवंबर 2019 को किस मंत्रालय द्वारा डेफकॉम इंडिया संगोष्ठी का आयोजन किया गया? संगोष्ठी यानी सेमिनार। रक्षा मंत्रालय द्वारा, केंद्रीय रक्षा मंत्रालय द्वारा डेफकॉम इंडिया 2019 का आयोजन किया गया था। कहां पर? नई दिल्ली में। इस संगोष्ठी का उद्देश्य सेना के तीनों अंगों को एकता के लिए संचार माध्यमों के लाभ उठाने के लिए प्रेरित करना है। इसीलिए इस संगोष्ठी यानी सेमिनार का आयोजन किया जाता है। ये जो डेफकॉम है इसका फुल फॉर्म होगा डिफेंस कम्युनिकेशन। ठीक है, ये जो संगोष्ठी का आयोजन किया गया था इसका थीम भी था। थीम क्या था? हिंदी में संचार एकता के लिए एक निर्णायक उत्प्रेरक, इंग्लिश में communications a decisive catalyst for jointness.
कोलकाता में आयोजित Tata Steel chess rapid and blitz का खिताब किसने जीता है? ये खिताब जीत लिया है मैग्नस कार्लसन। ऑप्शन डी सही उत्तर है। ये एक शतरंज टूर्नामेंट है और इसका खिताब जीत लिए हैं नॉर्वे के शतरंज खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन। ऑप्शन में रौनक सधवानी दिख रहे हैं। ये हाल ही में भारत के पैंसठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं, इसे भी ध्यान में रखना। रौनक सधवानी महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। हाल ही में राष्ट्रीय जनजातीय शिल्प मेला 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? इसका आयोजन किया गया ओडिशा की कैपिटल भुवनेश्वर में। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इस मेले का उद्घाटन किए थे ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक। ठीक है, तो इसका आयोजन किया गया था भुवनेश्वर में। इसमें 18 राज्यों के 240 से अधिक आदिवासी शिल्पकारों ने भाग लिया था। निम्न में से किस विश्वविद्यालय को राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद द्वारा ए ग्रेड प्रदान किया गया है? मध्य प्रदेश में स्थित देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय को ए ग्रेड प्रदान किया गया है राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद द्वारा। इस तरह से यह मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय बन गया है जिसे ए ग्रेड प्रदान किया गया है। अच्छा, ए ग्रेड प्रदान किया गया है तो इसका क्या फायदा होगा? इसे बहुत तरह की सुविधाएं मिलेंगी, साथ साथ में यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रमों को उसके अनुमति के बिना ये शुरू कर सकता है। ठीक है, तो यही सब फायदा होता है जिस यूनिवर्सिटी को ए ग्रेड मिलता है। अब नैक के बारे में जान लेते हैं। इसका इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है national assessment and accreditation council. इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसके निदेशक हैं एस सी शर्मा। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए प्रीवियस मंथ से टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन करा देता हूँ। ये जून महीने का पार्ट सेवन है। दोस्तों, जो लोग पिछला रिवीजन देखना चाहते हैं तो ये रिवीजन मैंने स्टार्ट किया था चार अक्टूबर से और रिवीजन में मैंने जनवरी से टॉप करंट अफेयर को कवर किया है। तो जो लोग देखना चाहते हैं चार अक्टूबर के बाद करंट अफेयर देखेंगे तो आपको रिवीजन मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन है, चौदह से पंद्रह जून 2019 को बिश्केक में शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण संपन्न हुआ? यह उन्नीसवां संस्करण था। किस संस्था ने BBC world service global champion award 2019 जीता है? अक्षय पात्र फाउंडेशन ने। पैसिफिक इंटरनेशनल बिलियर्ड्स चैंपियनशिप किसने जीता है? पीटर गिलक्रिस्ट ने। ये सिंगापुर के बिलियर्ड्स खिलाड़ी हैं। एग्जिम बैंक ने किस अफ्रीकी देश को हाल ही में 150 मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण प्रदान किया है? अफ्रीकी देश घाना को। ठीक है, एग्जिम बैंक जो है ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है भारत का। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2019 के अनुसार 2018 में भारत में कुल विदेशी प्रत्यक्ष निवेश कितना रहा, यानी एफडीआई कितना रहा? बयालीस बिलियन डॉलर।
महानदी कोल फील्ड्स लिमिटेड के नए चेयरमैन और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? Bholanath Shukla. National geographical society के वैज्ञानिकों ने किस पर्वत पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? माउंट एवरेस्ट पर। जुजाना कैपिटोवा किस देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है? यह स्लोवाकिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है। फेमिना मिस इंडिया 2019 का खिताब किसने जीता है? सुमन राव ने जीता है। मिस इंडिया यूनाइटेड कॉन्टिनेंट्स 2019 का खिताब किसने जीता है? श्रेया शंकर ने जीता है। अब चलिए पिछले वीडियो के क्विज का आंसर बता देता हूं। पहला क्वेश्चन था, लौह अयस्क के उत्पादन में विश्व का कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, चीन पहले स्थान पर है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। भारत के किस राज्य में सोने का उत्पादन सर्वाधिक होता है? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, कर्नाटक में सबसे अधिक गोल्ड का उत्पादन होता है। ऑप्शन ए सही उत्तर। अब आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन, डाबोलिम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? तुजू दर्रा यानी तुजू पास किस राज्य में स्थित है?